हेलो डियर स्टूडेंट, तो कैसे हो आप सभी? I hope आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ Digestive system के बारे में, यानी कि hindi में बात करें तो पाचन तंत्र के बारे में। तो स्टूडेंट, कभी आपने सोचा है जो भी हम खाना खाते हैं, जो भी हम कोई भी खाने की बाइट लेते हैं, शुरू होकर कहाँ तक जाता है और किन किन रास्तों से होता हुआ जाता है? तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ, सब कुछ क्लियर करने वाली हूँ, कहाँ से स्टार्ट होता है हमारा पाचन होना, हमारा जो भी हम भोजन खाते हैं उसका पो-, उसका पाचन कैसे होता है, पोषक तत्व है वो कैसे लिए जाते हैं। तो आज की वीडियो में आपको बताने वाली हूँ। स्टूडेंट, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है Digestive system, यानी कि hindi में बात करें तो पाचन तंत्र। तो डियर स्टूडेंट, कभी आपने सोचा है जो भी हम खाना खाते हैं वो किन किन रास्तों से होके गुजरता है? तो आज की वीडियो में मैं आपको यही बताने वाली हूँ किन किन रास्तों से होके गुजरेगा और कैसे हमारे भोजन का पाचन होता है। तो सबसे पहले जान लेते हैं Digestive system यानी कि पाचन तंत्र क्या होता है, उसकी डेफिनेशन देख लेते हैं। तो चलिए चलते हैं, देखते हैं डेफिनेशन क्या है। तो मानव का पाचन तंत्र वह पाचन वह प्रक्रिया है जिसमें जटिल कार्बनिक पदार्थों को जल अपघटनीय एंजाइमों के द्वारा सरल कार्बनिक पदार्थों में बदल दिया जाता है। यानी कि पाचन किसे कहते हैं? सिंपल सिंपल बात बता दूं तो पाचन किसको कहते हैं? जब जटिल कार्बनिक पदार्थ को सरल कार्बनिक पदार्थ में तोड़ दिया जाता है उसको क्या कहते हैं? पाचन कहते हैं। यानी कि जो भी हम खाना खा रहे हैं उनको बड़ी-बड़ी बाइट को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ना क्या कहलाता है? पाचन कहलाता है। यही प्रोसेस क्या कहलाती है? Digestive system कहलाती है। तो चलिए देख लेते हैं पाचन के प्रकार। इनके दो प्रकार होते हैं, कौन-कौन से? नंबर एक अंतःकोशिकीय, यानी कि इंग्लिश में बात करें तो इंटरसेलुलर, बाह्यकोशिकीय पाचन यानी कि इंग्लिश में बात करें तो एक्स्ट्रा सेलुलर, एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन, यानी कि इनको भी हम डिटेल में पढ़ेंगे आगे, न-, शायद नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे इनको डिटेल में क्या होता है। अब जान लेते हैं मानव पाचन तंत्र यानी कौन कौन से अंग है जहां जहां से हमारा भोजन होकर गुजरता है। तो सबसे पहले देख लेते हैं मानव पाचन तंत्र। मानव के कौन, मानव के पाचन तंत्र, तंत्र यानी कि जो मनुष्य है, यानी कि हम हैं, हमारे वे कौन से तंत्र है जो पचाने में सहायता करते हैं, हमारे भोजन को पचाने में हेल्प करते हैं। तो चलिए देख लेते हैं कौन कौन से। सबसे पहले आता है आहार नाल यानी कि एलिमेंट्री कैनाल। एलिमेंट्री कैनाल क्या होता है? अब आप ये पूछोगे इसको क्या कहते हैं? एलिमेंट्री कैनाल भी कह सकते हैं या फिर गट भी कह सकते हैं। फ्रेंड, ये क्वेश्चन बोर्ड के एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है और बहुत सारे क्वेश्चन बन के आते हैं इसमें से। 101% इसमें से क्वेश्चन आएगा, बहुत ध्यान से पढ़ना। और क्या होता है एलिमेंट्री कैनाल किसको कहते हैं? यानी कि गट भी कह सकते हैं, गस्ट, गट भी कह सकते हैं, जी यू टी, और एलिमेंट्री कैनाल भी कह सकते हैं, आहार नाल hindi में बोलते हैं आहार नाल, और मानव पाचन तंत्र भी कह सकते हैं। तीनों प्रकार से किसी भी तरह से वो क्वेश्चन पूछ सकता है, तो आपको घबराना नहीं है, सेम रिप्लाई होता है सभी का, सेम उत्तर देना है आपको। तंत्र जो है आहार नाल, एलिमेंट्री कैनाल, ये एलिमेंट्री कैनाल क्या होती है? हमारे मुंह से शुरू होकर जो हमारे एनस तक, यहाँ diagram में देख रहे हो, ये यहाँ से शुरू होकर और बिल्कुल लास्ट एनस तक ये पूरी एलिमेंट्री कैनाल होती है, ये पूरी आहार नाल होती है। मैं आगे समझाऊंगी कैसे कैसे इसमें खाना कहाँ कहाँ से होकर जाता है, किन किन रास्तों से होकर जाता है। नेक्स्ट क्या है? मुख एवं मुख गुहा, यानी कि माउथ एंड बकल कैविटी। ये जो है मुख है, मुख गुहा है, बकल कैविटी है। तो मैं साथ साथ लिख के चलूं, साथ साथ लिख के चल रही हूँ। ये तो पूरी एलिमेंट्री कैनाल होगी, आपको पता लग गया। मुख एवं मुख गुहा यानी कि माउथ, ये क्या हो गया? ये हो गया माउथ। अब बात करते हैं दांतों की, टीथ। इसके अंदर क्या है? दांत। दांत क्या करते हैं? मैं इनको आ, मैं इनको नेक्स्ट वीडियो में आपको डिटेल से पढ़ाऊंगी किसका क्या कार्य होता है, दांतों का क्या कार्य होता है, ये भी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में डिटेल से पढ़ाऊंगी। अब बात आती है जीभ की। जीभ का भी अपना ही कार्य होता है। जैसे मैं दांत का थोड़ा सा बता दूं, दांत का क्या कार्य होता है? हमारे भोजन को कुचलना, छोटे छोटे टुकड़ों में उनको तोड़ना। अब आता है जीभ। जीभ का क्या काम होता है? जो भोजन को उथल पुथल करना, इधर उधर ले जाना, किसका काम होता है? जीभ का। अब बात आती है ग्रीसिका या ग्रसनली यानी कि ओइसोफेगस। ओइसोफेगस क्या होता है? ये जो होता है इसको बोलते हैं ओइसोफेगस, ठीक है, इसको बोलते हैं ओइसोफेगस या फिर ग्रसनली या फिर ग्रसनी भी बोल सकते हैं। और इसको एक चीज और बोलते हैं, इसको फूड पाइप भी बोल सकते हैं। सॉरी, इसको फूड पाइप, इसको हम फूड पाइप से भी प्रेजेंट कर सकते हैं, फूड पाइप, फूड पाइप भी बोल सकते हैं। अब नेक्स्ट आ गया अमाशय यानी कि स्टोमच। स्टोमच ये हो गया स्टोमच। अब बात आ गई छोटी आंत यानी कि स्मॉल इंटेस्टाइन। तो कौन सी है स्मॉल इंटेस्टाइन? जो ये सबसे अंदर है और बहुत बड़ी दिख रही है, इसको बोलते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन, इसको बोलते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन। अब बात आ गई है बड़ी आंत, इसको बोलते हैं लार्ज इंटेस्टाइन। ये सबसे छोटी दिख रही है उसको बोलते हैं लार्ज इंटेस्टाइन। अब आप ये अब आप ये सोच रहे होगे कि ये छोटी है, इसका नाम लार्ज इंटेस्टाइन क्यों है, और ये बड़ी है, इसका नाम स्मॉल इंटेस्टाइन क्यों है? क्योंकि डियर स्टूडेंट, इसका साइज देख रहे हो ना कितना छोटा है, तो साइज के अकॉर्डिंग इनका नाम रखा गया है। इसका साइज छोटा है और ये दिखने में बड़ी है ऐसे, ठीक है। अब बात आती है मलाशय यानी कि रेक्टम। जो इसमें ये होता है ना, इसी होता है रेक्टम।
ये होता है रेक्टम। अब बात आता है गुदा यानी कि एनस। ये जो यहाँ पे होता है लास्ट में एनस, एक्सक्रीशन जहाँ से होता है हमारा वेस्ट मटेरियल का, इसको क्या बोलते हैं? एनस बोलते हैं। और जो ये इधर होता है इसको बोलते हैं अपेंडिक्स, ठीक है। अब एक चीज और सुन लीजिए, ये यहाँ पे क्या होता है? लीवर, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं? बोलते हैं पेनक्रियाज, ठीक है। और इसको बोलते हैं गल ब्लेडर, गल ब्लेडर, ठीक है। और एक चीज और होती है, इसको बोलते हैं, ये जो होती है ये होती है सलाइवरी ग्लैंड, ये होती है सलाइवरी ग्लैंड। और ये देख रहे हो, ये होती है एपिग्लोटिस। इन बात, एपिग्लोटिस होती क्या है? जब भी हमारे माउथ से नीचे को उतरते हैं तो टू पाइप होते हैं, एक होता है विंड पाइप, एक होता है फूड पाइप। तो जो हमारा विंड पाइप है वो हमारा आगे की तरफ होता है, कहाँ होता है? आगे की तरफ। और जो फूड पाइप होता है वो पीछे की तरफ होता है। तो कभी आपने सोचा है जैसे हम खाना खाते हैं वो विंड पाइप में भी तो जा सकता है ना, तो उसको रोकने के लिए यानी कि जो खाना सीधा हमारा फूड पाइप में जाए तो क्या है? एपिग्लोटिस। ये जो है ना, ये, ये विंड पाइप में जाने से रोकती है खाने को। जैसे खाना आता है ये नीचे को प्रेस हो जाती है विंड पाइप के सेफ के लिए, और ये फूड पाइप में खाना चला जाता है। तो डियर स्टूडेंट, आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर और थैंक यू सो मच।